ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति। आज तो बहुत ही सुंदर विषय है, आप सबको भी बहुत बहुत अच्छा लगेगा। जैसे ही विषय सुनेंगे आप सब मुस्कुराने लग जाएंगे, खुश हो जाएंगे। श्री कृष्ण जन्माष्टमी का पर्व बहुत ही सुंदर विषय है और ये पर्व जैसे ही आता है हमारे ख़ास भारत देश में कोने कोने में, गली गली में, हर मंदिर में क्या सजावट होती है, कितना दिन पहले से तैयारी होती है, कितनी झांकियां सजाई जाती हैं, क्या रौनक होती है। रात के बारह बजे तक, क्योंकि ऐसे मान्यता है कि उसके बाद श्री कृष्ण का जन्म हुआ, तो बारह बजे तक गीत संगीत कीर्तन सब चीज़ें आप देखो, हर शहर में, हर गली में, हर मोहल्ले में रौनक ही रौनक होती है। और जैसे ही बारह बजते हैं और श्री कृष्ण जी का जन्म उत्सव वो दिखाते हैं, तो कितने बाजे गीत, वो क्या क्या रौनक, वो जैसे कि उसको मनाना शुरू कर देते हैं ये श्री कृष्ण जी का। तो सवाल उठता है कि ये श्री कृष्ण जी की आज जो इतनी मान्यता है, लोगों का विश्वास है, लोगों के दिल में जगह है इस विशेष आत्मा के लिए, श्री कृष्ण के लिए। बल्कि आज देखो, मैं समझता हूँ कि ऐसे हमारे भारत देश में तो असंख्य भाई बहनें होंगे जो श्री कृष्ण को ही भगवान का रूप मानते हैं। भगवान का रूप क्या, भगवान ही मानते हैं। श्री कृष्ण को ही अपना इष्ट मानते, इष्ट मानते हैं श्री कृष्ण को कि ये भी भगवान का अवतार है, या श्री कृष्ण को उस तरीके से मानते हैं। और क्या उसकी महिमा करते हैं। आप देखो श्री कृष्ण की महिमा, आप लोग सुनो भक्तों से। सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण, संपूर्ण निर्विकारी, मर्यादा पुरुषोत्तम, अहिंसा परमो धर्म। और क्या गीत हैं, क्या, और कितने जो बड़े बड़े भगत होकर के गए हैं, जिन्होंने श्री कृष्ण के बारे में क्या क्या ग्रंथ रचे हैं, क्या क्या ही हैं। और हमारे देश का सर्वोत्तम शास्त्र श्रीमद् भगवत गीता का संबंध भी श्री कृष्ण के साथ ही दिखाया जाता है, जो लोग दिखा रहे हैं। और ये सारा जो चीज़ उन्होंने दिखा रहे हैं कि ज़रूर वो विशेष आत्मा थे।
मगर ये सवाल पैदा होता है कि सचमुच ऐसी विशेष आत्मा जो सर्वगुण संपन्न और सतयुग में जो विशेष आत्मा आई और जिनके बारे में सारा इतना कुछ गायन पूजन महिमा हो रही है, शास्त्र ग्रंथ बनाए गए हैं, कितनी रचना रची गई है, अरे बात मत पूछो। तो क्या क्या बात थी? तो वास्तव में जो ईश्वर पिता ने, जो श्री कृष्ण से भी सर्वोत्तम, जिसे हम कहते हैं कि जो जो सर्वोत्तम जो शक्ति है, निराकार शिव परमात्मा, ज्योति स्वरूप निराकार, उन्होंने जो समझ आकर के दी है कि बच्चे ये जो आत्मा है, श्री कृष्ण की आत्मा, ये सारे हमारे ही, ये इसमें सृष्टि चक्र में नंबर वन आत्मा है। नंबर वन जो है, इसलिए नेक्स्ट टू गॉड जिसे हम कहेंगे कि वो आत्मा इतनी महान है। कारण क्या था, क्यों महान थी? क्योंकि इस आत्मा ने अपने जीवन को ईश्वरीय ज्ञान और सहज राजयोग के आधार से अपने जीवन में गुण और शक्तियों से संपन्न बनाया, संपूर्ण निर्विकारी, जिसे हम कहते हैं कर्म इंद्रिय जीत, विकर्मा जीत, कर्मातीत। ऐसी स्टेज उन्होंने बनाई जिसका के अंग अंग जिसके की महिमा करते हैं। आप देख, आपने सुना होगा कि श्री कृष्ण की जो महिमा करते हैं, नैन कमल, चरण कमल, हस्त कमल, मुख कमल, हर कर्म इंद्री को कमल के साथ उसकी महिमा की गई है। इतना पवित्र और शुद्ध और श्रेष्ठ जो है, आज आप देखो कि इसके जीवन को माना जाता है। तो सवाल पैदा होता है कि हम श्री कृष्ण जन्माष्टमी आती है, अच्छा ठीक है अभी गीत गाएंगे, अच्छा कई तो उस दिन उपवास रखते हैं, बल्कि मैंने देखा है, अच्छा कई कुछ कर अपना और भोग वगैरह लगाएंगे, कुछ और जो कुछ भी करेंगे। अच्छा वो मना लिया उन्होंने कि श्री कृष्ण जन्माष्टमी भोग लगा दिया, कुछ खाया पिया, ठीक है चलो भी आज का दिन बीत गया। मगर सवाल पैदा होता है कि कभी ये विचार आता है कि क्या ऐसा जो हमारा इष्ट जिसको हम मानते हैं और इतनी उसकी महिमा गायन करते हैं, तो क्या हम ऐसे जीवन को हम बनाएं, हम हमारा आदर्श माने, उसको आइडियल माने, अपने जीवन के अंदर भी वो चीज़ें जो जो जिसके लिए उसका गायन और पूजन है, क्या हम ऐसा नहीं बन सकते हैं?
इसलिए श्री कृष्ण जन्माष्टमी के दिन मनाने के साथ साथ मैं ऐसा मानता हूँ कि हमें संकल्प लेना चाहिए कि उस अगर उसने अपने जीवन को संपूर्ण निर्विकारी बनाया तो क्यों विकारों से मुक्त हम नहीं हो सकते हैं? हम जब विकारों को कहते हैं, रोज़ भगवान के सामने खड़े होकर सुबह शाम कहते हैं विषय विकार मिटाओ, विषय विकार मिटाओ, पापा रो देवा, तो इसका क्या मायना है कि विकारों को हम छोड़ना चाहते हैं, विकारों से मुक्ति चाहते हैं। अगर विकारों से मुक्ति चाहते हैं तो क्यों ना हम भी विकारों से मुक्त होने का कोई रास्ता कोई देखे कि कौन सा ऐसा रास्ता है। अब केवल हम भगवान में विश्वास रखना, अच्छा पूजा करना, उपवास रखना, ये ठीक अच्छी बात है, मगर हमें शक्ति ही मिलती है, हम विकारों को जीत सकते हैं। हम ये मानते रहें कि विषय इसमें विकार नहीं थे और विकार ठीक नहीं होते हैं, अच्छा विकारों को भगवान के सामने कहें कि हमें छुड़ाओ, मगर प्रैक्टिकली तो उसके लिए हमें ये विचार करना पड़ेगा कि विकारों को छोड़ने के लिए हमें क्या करने की ज़रूरत है। क्योंकि विकारों को छोड़ने के लिए, संपूर्ण निर्विकारी बनने के लिए हमें ईश्वर से शक्ति आत्मा में भरनी है और अपने जीवन के अंदर जो चीज़ें अंदर हमें नज़र आती हैं, हम सेल्फ रियलाइजेशन करें, सेल्फ असेसमेंट करें, अंतर्मुखी होकर के बैठे, अंदर ऐसे विचार करें, अंदर ऐसे अपने से अलग होकर के अपने आप को देखें, अपने आप को देखें कि मेरे अंदर कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो श्री कृष्ण के अंदर नहीं थी और मेरे अंदर हैं। उसको निकालने के लिए हम दृढ़ संकल्प हों, अंदर में, अंदर में अपने आप को बैठे। और ये तपस्या है, ये त्याग और तपस्या ये है वास्तव में कि अंदर में दृढ़ता पूर्वक अपनी उस कमजोरियों को निकालने का संकल्प लेवें। श्री कृष्ण जन्माष्टमी मनाने की वास्तव में ये सबसे बड़ा मैं कहूँगा कि ये प्रयास रहेगा, ये संकल्प रहेगा, ये शुभ भावना रहे हमारी कि हम केवल उसको माने मानते रहें, उसमें विश्वास रखें, उसका गायन करें, उसका पूजन करें। मगर वो जो दुनिया में थे सतयुगी दुनिया, जिसके लिए है कि दूध घी की नदियाँ बहती थी, शेर घाई एक घाट पर पानी पीते थे, क्या वो दुनिया थी जिसके अंदर किसी किस्म चीज़ की, तन का, मन का, धन का, कोई किसी किस्म का व्यक्ति को सोच नहीं था, सब संपन्न थे। ऐसी दुनिया, सतयुगी दुनिया, सतो प्रधान दुनिया, जिसमें कि प्रकृति भी सतो प्रधान, बाहर का वातावरण भी तमो प्रधान, कोई किस्म किस्म की कोई चीज़ दूसरी होती ही नहीं थी। ऐसी श्रेष्ठाचारी दुनिया, सतयुगी दुनिया को लाने के लिए हम कुछ प्रयास करें, और वो प्रयास यही होगा कि अपने मन को, अपनी बुद्धि को ईश्वर से जोड़ें और अपने अंदर जो आसुरी शक्ति कमियां आ गई हैं, कमज़ोरियां आ गई हैं, उनको निकालने का भरसक प्रयत्न करें। यही सच्ची सच्ची हमारी श्री कृष्ण जन्माष्टमी मनाने की वास्तव में ये अंदर शुभ भावना, शुभ कामना है कि हम उस जैसा बनने का संकल्प लें, अपने आप को बदलें, अपने परिवार को बदलें, अपने समाज को बदलें, तो ये दुनिया स्वतः ही श्री कृष्ण जैसी सतयुगी दुनिया पुनः बनने वाली है और बनेगी। ओम शांति।